नमस्कार, मैं हूं राम अवतार और आप देख रहे हो FinBiz24। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ आठ ऐसे स्टॉक बताऊंगा जो कि आपके पैसे को इतना ज़्यादा ग्रो करेंगे कि आप जो है कि एक लंबे समय में काफ़ी बड़ा पैसा बना सकते हैं। मैं आपको सिर्फ सी ए जी आर कैलकुलेटर के माध्यम से बताऊंगा कि आप कितना लगाएंगे तो कितना बन सकता है, लेकिन आपको यह वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा, फिर आप स्टॉक को जान पाएंगे और फिर आप उसमें निवेश कर पाएंगे। मैं आपको इतना स्पष्ट कर दूं कि ये स्टॉक 45% सी ए जी आर के हिसाब 45% सी ए जी आर से 75% सी ए जी आर तक का रिटर्न देने वाले हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अल्बर्ट, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो है कि कंपाउंडिंग को जो है कि आठवां अजूबा कहा था। वो कहते हैं कि अगर जो इसको समझता है वो तो अर्न कर लेता है, लेकिन जो नहीं समझता वो पे करता है। अगर हम मैजिक ऑफ कंपाउंड को थोड़ा सा एक ग्राफ के माध्यम से समझने की कोशिश करें तो आप अगर सिंपल अगर पैसा लगाते हैं, जैसे कि सिंपल इंटरेस्ट से अगर आपका पैसा बढ़ता है तो ऐसे ऐसे ग्रो होगा, लेकिन जब आप कंपाउंडिंग से आपका पैसा बढ़ता है तो ऐसे ऐसे ग्रो होगा। अब हम आते हैं आपको सी ए जी आर कैलकुलेटर में कुछ कैलकुलेट करके दिखाते हैं और फिर चलेंगे स्टॉक के नाम पे। तो मैं इस पे जो है कि अमाउंट डालता हूँ। मैं 50% सी ए जी आर के हिसाब से पैसे को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा, क्योंकि मैं जो शेयर बताने वाला हूँ वो उनका एक मीन जो है कि पचास तिरपन परसेंट आएगा, लेकिन हम 50% ही कैलकुलेट करेंगे। दोस्तों, अगर आप किसी भी तरह 5 लाख रुपए अगर आप जमा कर लेते हैं, 5 लाख रुपए अगर आप इन्वेस्ट कर देते हैं इन स्टॉक में, तो आप 20 वर्षों में कितना बड़ा पैसा बनाएंगे। जब आपको 50% सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न मिलेगा तो आप देख सकते हैं कि आपका पैसा जो है कि एक सौ छाछठ करोड़ बनेगा। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, 20 वर्षों में आप एक सौ छाछठ करोड़ रुपए की राशि बना लेंगे। लेकिन investing is a boring process, ये आपको समझना पड़ेगा, आपको थोड़ा धैर्य से काम लेना पड़ेगा। लोग क्या करते हैं कि पैसे लगाते हैं और कुछ बढ़ता है फिर निकाल लेते हैं, लेकिन वो सोचते हैं कि उस प्राइस पे वापस आएगा तो फिर खरीद लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। अगर ऐसा हो पाता तो सब लोग पैसे नहीं बना लेते हैं। आपने विजय केडिया जी का पोर्टफोलियो देखा है? उनके, उनके पोर्टफोलियो में सभी मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक हैं। वो अपने होल्डिंग में 90% इक्विटी होल्ड करते हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा मतलब कि अधिकतम जो है कि मिड कैप और स्मॉल कैप की कंपनियां हैं। तो मैं आपको ऐसी ही कुछ कंपनियां लाया हूं और इनका रिकॉर्ड जो है कि 10 वर्षों से लगातार जो है कि अच्छा रहा है, इसलिए मैं इस कंपनियों को चूज किया हूं। तो आप भी इसमें इसमें से किसी को चूज कर सकते हैं या फिर इन सब में आप थोड़ा-थोड़ा पैसा डाल सकते हैं। मैं आठ, आठ स्टॉक के बारे में चर्चा करूंगा, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरे तरफ से जो पहला स्टॉक है वो है आरती इंडस्ट्री। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसका मार्केट कैप छब्बीस हज़ार करोड़ है और करंट प्राइस 720, हाई बना चुका है ग्यारह सौ अड़सठ, जबकि लो बनाया है सात सौ अट्ठारह रुपये का। स्टॉक पी ट्वेंटी और आर ओ सी बाईस, आर ओ ई सत्ताईस और बुक वैल्यू जो है कि एक सौ तिरसठ रुपये है। डिविडेंड भी पे करता है point three one percent, face value पाँच का है, यानी एक के बदले आपको पाँच शेयर मिल सकते हैं। अगर मैं इसके 10 वर्षों के सी ए जी आर की बात करूं तो यह कंपनी आपको 10 वर्षों से लगातार छियालीस परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से कंपाउंडेड रिटर्न दे रही है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आरती इंडस्ट्री की, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब हम चलते हैं दूसरी कंपनी की तरफ। आप ये जानते होंगे कि आरती इंडस्ट्री केमिकल सेक्टर में काम करती है। दोस्तों, मेरे तरफ से जो दूसरा स्टॉक है उसका मार्केट कैप जो है कि तीन लाख चौंसठ हज़ार करोड़ है, तीन लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ पंचानवे करोड़ और करेंट प्राइस छः छः हज़ार अट्ठाईस, हाई बना चुका है आठ हज़ार का, जबकि लो चौवन सौ अट्ठासी। स्टॉक पी इक्यावन और बुक वैल्यू बैत सात सौ बाईस, डिविडेंड पे करता है मामूली सा पॉइंट थ्री थ्री परसेंट, जबकि R O C ten point two percent और आर ओ ई सत्रह परसेंट है। फेस वैल्यू दो, यानी आपको एक के बदले एक शेयर दे सकता है। अगर हम इसके सी ए जी आर रिटर्न की बात करें तो यह कंपनी आपको 10 वर्षों से लगातार चौवन परसेंट सी ए जी आर के हिसाब के हिसाब से आपके पैसे को ग्रो कर रही है। तो ये कंपनी है दोस्तों, ये कंपनी है बजाज फाइनेंस, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये ऑलरेडी मल्टीबैगर रहा है और आगे भी आपके पैसे को जरूर बढ़ाएगा। तो चलिए फिर अगले स्टॉक पे चलते हैं, जो कि मेरे तरफ से तीसरा स्टॉक। दोस्तों, बजाज फाइनेंस मेरे तरफ से एकमात्र लार्ज कैप का स्टॉक है। बाकी जो सात स्टॉक हैं वो सभी मिड कैप और स्मॉल कैप के हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसका मार्केट कैप जो मेरे तरफ से तीसरा स्टॉक है, इसका मार्केट कैप पैंतीस हज़ार करोड़ और करंट प्राइस सत्रह सौ छियालीस, हाई बना चुका है पच्चीस सौ पच्चीस, जबकि लो सोलह सौ दस का है। स्टॉक पी बहत्तर, आर ओ सी तीस, आर ओ ई बाईस और बुक वैल्यू है एक सौ सोलह रुपये। फेस वैल्यू एक, यानी अब ये स्प्लिट नहीं होगा। डिविडेंड मामूली सा पे करता है पॉइंट वन परसेंट।
दोस्तों, इसका जो स्टॉक प्राइस CAGR है वह है 10 वर्षों में तिरपन परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से यह आपके पैसे को बढ़ा रही है यह कंपनी। दोस्तों, कंपनी का नाम एस्ट्रल लिमिटेड। एस्ट्रल लिमिटेड एक बेहतरीन कंपनी है, जैसा कि आप सभी जानते हैं यह पाइप के सेक्टर में काम करती है। अभी एडेसिव में भी आ गई है और पेंट बिजनेस में भी आ गई है। मेरे तरफ से चौथा स्टॉक है दोस्तों। इस कंपनी का जो है कि मार्केट कैप तेईस हज़ार करोड़ है, जो कि एक मिड कैप की कंपनी है। करेंट प्राइस छियालीस रुपये और हाई बना चुका है सत्तर रुपये, जबकि लो पंद्रह रुपये का है। स्टॉक पी अट्ठाईस का है और बुक वैल्यू सात रुपये चौवन पैसे का है। डिविडेंड पे करता है अच्छा खासा point seven eight percent, R O C twenty three point three percent और R O E twenty three percent. Face value एक, यानी अब स्प्लिट नहीं होगा, आपको बोनस जो है कि अब अगर हम इस कंपनी के सी ए जी आर की बात करें तो यह कंपनी आपको 10 वर्षों से लगातार इतनी गिरावट के बावजूद यह कंपनी 10 वर्षों से सैंतालीस परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से आपके पैसे को ग्रो कर रही है। दोस्तों, कंपनी का नाम है ट्राइडेंट लिमिटेड। आप सभी जानते हैं यह टेक्सटाइल के बिजनेस में काम करती है और 2025 तक इसको सेकेंड लार्जेस्ट ब्रांड बनना है। जो अगली कंपनी है दोस्तों, उसका मार्केट कैप है 970 करोड़, स्मॉल कैप की कंपनी है। करेंट प्राइस चौबीस सौ छब्बीस रुपये, हाई बना चुका है छब्बीस सौ तेरह का और लो बना चुका है जबकि छः सौ इक्यावन रुपये का। स्टॉक पी है उनचास रुपये और बुक वैल्यू एक सौ छप्पन। डिविडेंड मामूली सा पे करता है point one two percent, R O C उनचास परसेंट और आर ओ ई सैंतीस परसेंट है। फेस वैल्यू दस है, यानी आपको एक के बदले दस शेयर कभी भी मिल सकता है। अगर मैं इस कंपनी के सी ए जी आर की बात करूं दोस्तों, तो आप इसके सी ए जी आर को देख के चौंक जाएंगे। दस वर्षों में पचहत्तर परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से आपके पैसे को कंपाउंड कर रही है। जरा सोचिए, अगर आपने पंद्रह साल पहले अगर इसमें एक लाख रुपए किसी भी तरह निवेश कर दिया होता तो आज इसकी वैल्यू कितनी होती। दोस्तों, कंपनी का नाम है ज्योति रेजिन एडहेसिव लिमिटेड। हाँ जी हाँ दोस्तों, मैं इस पर एक वीडियो बनाया हूँ, विस्तार से आप इसके बारे में जान सकते हैं। जैसा कंपनी के नाम में यह स्पष्ट है, ये एडहेसिव नाम से वीडियो बनाती, सॉरी एडहेसिव जो है कि बनाती है और यूरो सेवन थाउजेंड के नाम से बेचती है। जो अगला स्टॉक है दोस्तों, उसका मार्केट कैप है पंद्रह सौ चौहत्तर करोड़। यह भी एक स्मॉल कैप की कंपनी है। करेंट प्राइस पाँच सौ नब्बे और हाई बना चुका है नौ सौ पैंतीस, जबकि लो है चार सौ बानवे, यानी अपने लो के करीब ट्रेड हो रहा है। और पी है चौबीस, बुक वैल्यू पंचानवे रुपये और डिविडेंड पे करता है मामूली सा point three four percent. R O C है सत्ताईस का और आर ओ ई है उनतीस, फेस वैल्यू दो, यानी आपको एक के बदले एक शेयर मिल सकते हैं, वो भी स्प्लिट के माध्यम से। अगर हम इस कंपनी के सी ए जी आर की बात करें दोस्तों तो यह कंपनी आपके पैसे को सैंतालीस परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से दस वर्षों से लगातार ग्रो कर रही है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एक्रिसिल लिमिटेड, जो कि सिंक में काम करती है, जो घरों में सिंक लगते हैं, वॉशरूम में सिंक लगते हैं, वह बनाती है। और यह जर्मन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड अब एक क्वार्ट्ज सिंक भी बना रही है, जो कि एशिया में एकमात्र यही कंपनी बनाती है। अगले स्टॉक पे चलते हैं दोस्तों। इस कंपनी का जो है कि मार्केट कैप ग्यारह हज़ार सात सौ करोड़ है और करेंट प्राइस बारह सौ निन्यानवे, हाई बना चुका है तेरह सौ सतहत्तर और लो है छः सौ चालीस रुपये। स्टॉक पी इकतीस है, बुक वैल्यू दो सौ सैंतीस और डिविडेंड मामले से पे करता है point one nine percent. R O C चौबीस, आर ओ ई उन्नीस, जबकि फेस वैल्यू दो रुपये का है, यानी आपको स्प्लिट के माध्यम से एक के बदले एक शेयर दे सकते। अगर मैं इस कंपनी के सी ए जी आर की बात करूं तो यह कंपनी आपके पैसे को चौवन परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से ग्रो कर रही है, और भी लगातार दस वर्षों से। दोस्तों कंपनी का नाम आपके स्क्रीन पे है के ई आई इंडस्ट्री। अभी एक और कंपनी लिस्टेड हुई है जो कि पॉलीकैब है, लेकिन उसका इतना पुराना पास्ट, पास्ट रिकॉर्ड सॉरी नहीं है, इसलिए मैं उसके बारे में नहीं चर्चा किया। अब मैं अगले स्टॉक को बताता हूं जो कि मेरा लास्ट स्टॉक है। इस स्टॉक का जो है कि मार्केट कैप चौंसठ सौ चौदह करोड़ यानी छः हज़ार चार सौ चौदह करोड़ और करंट प्राइस इकतीस सौ ग्यारह, हाई बना चुका है चार हज़ार तैंतीस, जबकि लो है इसका छब्बीस सौ ग्यारह का। और जो है कि इसका पी है अड़तीस, बुक वैल्यू चार सौ इकहत्तर और डिविडेंड मामूली सा पे करता है पॉइंट जीरो एट परसेंट और इसका आर ओ सी है तेईस, आर ओ ई अठारह, फेस वैल्यू दस, यानी आपको एक के बदले दस शेयर कभी भी मिल सकते हैं। अगर हम इस कंपनी के स्टॉक प्राइस सी ए जी आर की बात करें दोस्तों तो यह आपके पैसे को दस वर्षों से लगातार बावन वर्षों के सी बावन परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से ग्रो कर रही है। अगर इस कंपनी का नाम देखें तो दोस्तों इस कंपनी का नाम है गारवेयर टेक्निकल फाइबर लिमिटेड। यह टेक्निकल टेक्सटाइल बनाती है दोस्तों और इसके मामले में यह लीडिंग कंपनी है, तो आप इसमें निवेश करके चल सकते हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि मैं जब स्टॉक प्राइस बता रहा था तो आप कितने स्टॉक को गेस कर पाए थे, आप मुझे कमेंट कमेंट सेक्शन में बताना, नाम से पहले आपने कितने स्टॉक को गेस किया। दोस्तों अगर वीडियो में कोई कमी हो तो आप मुझे ज़रूर कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, लेकिन मैं एक बात आपको पक्का करना चाहता हूं कि अगर आप इन आठ स्टॉक में निवेश करते हैं और आपको लम कुल मिला जुलाकर पचास परसेंट सी जी आर के हिसाब से भी अगर आपको रिटर्न मिलता है, जो कि मिलेगा ही क्योंकि ये कंपनी छोटी है और मिड कैप की है, तो आप एक बड़ा पैसा बना सकते हैं। तो दोस्तों यह थी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट अवश्य करें और साथ में इसको शेयर भी करें, क्योंकि लोगों के सबके पास यह ज्ञान पहुंचना चाहिए। धन्यवाद।